हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Veena Purohit, assistant professor M S college Bikaner. Nucleic acids जो थे वो सबसे पहले फ्रेडरिक मिशर ने पस सेल के न्यूक्लियस से आइसोलेट करे थे, इसलिए उनका नाम न्यूक्लिक एसिड्स हो गया। न्यूक्लिक एसिड्स जो हैं वह दो प्रकार के होते हैं, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड और ribose nucleic acid. Nucleic acid जो है वह न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ स्ट्रक्चर है और यह यूनिवर्सल है सारे लिविंग थिंग्स में और ये सभी में पाया जाता है, सभी सेल्स और वायरस में पाया जाता है। आज का हमारा जो मेन टॉपिक है वह है राइबोज न्यूक्लिक एसिड। आरएनए वह न्यूक्लिक एसिड है जो जेनेटिक मैसेज को डीएनए से लेके राइबोसोम्स तक लेके जाता है और यह प्रोटीन सिंथेसिस में मदद करता है, इसलिए इसे कहते हैं ribose nucleic acid. Ribose nucleic acid जो है यह डीएनए के समान होता है, लेकिन इसके अंदर डीऑक्सीराइबोज शुगर की जगह राइबोज शुगर होती है और थायमीन की जगह यूरेसिल पाया जाता है। आरएनए भी जो है वह एक न्यूक्लिक एसिड पॉलीमर है जो न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ होता है और जो एक मैसेंजर की तरह कार्य करता है डीएनए और राइबोसोम्स के बीच में, और यह प्रोटीन्स बनाने में मदद करता है। कुछ वायरसेस जो हैं वे आरएनए का यूज़ करते हैं डीएनए के स्थान पर। In features of RNA, location. Eukaryotes के अंदर जो है आरएनए न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म दोनों में पाया जाता है। साइटोप्लाज्म के अंदर ये फ्रीली ऑकर करता है और राइबोसोम्स के अंदर भी ये फ्रीली ऑकर करता है। प्रोकैरियोट्स के अंदर ये साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। सिंथेसिस, आरएनए का सिंथेसिस जो है वह न्यूक्लियस में होता है और डीएनए उसका एक टेम्पलेट की तरह एक्ट करता है। डीएनए से ही आरएनए बनता है और जैसे ही डीएनए से आरएनए का सिंथेसिस होता है यह न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में मूव कर जाता है और वहाँ पे यह प्रोटीन सिंथेसिस का कार्य करता है। आरएनए के अंदर सेल्फ डुप्लीकेशन प्रॉपर्टी नहीं होती है, लेकिन कुछ वायरस जैसे टीएमवी, प्लांटेगो वायरस, आरएनए जो है वह रेप्लिकेट करके दूसरा आरएनए का मॉलिक्यूल बनाता है। आरएनए जो है वह डीएनए से काफ़ी छोटा होता है, इसके अंदर 12,000 न्यूक्लियोटाइड होते हैं, जबकि डीएनए के अंदर 4.3 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। आरएनए जनरली थ्री टाइप्स के होते हैं, मैसेंजर आरएनए, राइबोसोमल आरएनए, ट्रांसफ़र और सॉल्यूबल आरएनए। आरएनए का जो मेन फंक्शन है transfer of genetic message from nucleus to cytoplasm and synthesis of proteins in ribosomes. RNA का मेन फंक्शन है कि जब आरएनए डीएनए से बनता है तो यह न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म के अंदर मूव कर जाता है और वहाँ पे यह प्रोटीन्स का सिंथेसिस करता है राइबोसोम्स के अंदर।
आरएनए जो है वो एक सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर है, जो कि एक अनब्रांच्ड पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बना हुआ होता है, लेकिन यह अपने आप पर ही फोल्ड हो जाता है, जबकि डीएनए जो है वो double handed double stranded structure है, जो दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन से बना हुआ होता है और एक दूसरे के स्पायरली कॉइल्ड रहता है। जबकि आरएनए जो रहता है वह हेलिकल स्ट्रक्चर ना होकर एक सिंगल स्ट्रैंडेड चेन है, जो अपने आप पर ही फोल्ड होकर हेलाइसिस बनाती है। आरएनए डीएनए की तरह काफ़ी सारे न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ होता है, जो एक लीनियर सीक्वेंस में अरेंज रहते हैं और थ्री फाइव फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से लिंक रहते हैं। आरएनए न्यूक्लियोटाइड के अंदर राइबोज शुगर होती है, जो शुगर फॉस्फेट बैकबोन बनाने में मदद करती है। इसके अंदर जो नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं वो होते हैं adenine, guanine, cytosine and uracil. Thymine absent होता है और थायमीन की यूरेसिल रिप्लेस कर देता है। ये स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं कि आरएनए जो है वह डबल हेलिकल स्ट्रक्चर नहीं बनाता है, यह एक सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर है जो अपने आप पर ही एक हेलिक्स के रूप में कॉइल हो जाता है। इसकी बैकबोन जो है शुगर फॉस्फेट है। नाइट्रोजनस बेसिस जो है वो शुगर से लिंक्ड रहती है। नाइट्रोजनस बेसिस जो है शुगर से एन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज से लिंक होकर न्यूक्लियोसाइड बनाती है। <clears throat> Phosphate group जो है वो three dash O H group of nucleoside से फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज से जुड़ा हुआ रहता है। दो न्यूक्लियोटाइड जो हैं वो three dash five dash phosphodiester linkage से ज्वाइन होकर एक डाई न्यूक्लियोटाइड बनाते हैं। ऐसे पॉलीमर के अंदर एक free phosphate group five dash end पर होता है एंड राइबोज शुगर पे, और इसको कहते हैं फाइव डैश एंड। और दूसरे एंड पर राइबोज के पास एक free three O H group होता है, जिसको हम कहते हैं three dash end of polynucleotide chain. RNA के अंदर ए हर एक न्यूक्लियोटाइड के पास एक एडिशनल ओ एच प्रेजेंट होता है सेकेंड पोजीशन ऑफ राइबोज पर। आरएनए के अंदर भी डीएनए की तरह दो नाइट्रोजनस बेसिस मिलते हैं, पिरिमिडिन्स और प्यूराइन्स। आरएनए में पिरिमिडिन बेस दो तरह के होते हैं, साइटोसिन और यूरेसिल। यह सिंगल रिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये लेस स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं और पिरिमिडिन जो है राइबोज शुगर से थर्ड पोजीशन पे लिंक होता है। प्यूराइन्स भी जो हैं वह डीएनए के समान एडिनाइन और ग्वेनाइन होते हैं, वे डबल रिंग कंपाउंड्स होते हैं, वे ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं और राइबोज शुगर जो है वह नाइन्थ पोजीशन प्यूराइन पे लिंक होती है।
ये है चार नाइट्रोजनस बेसिस आरएनए के, एडेनाइन, ग्वेनाइन, साइटोसिन और यूरेसिल। प्यूराइंस हो गए एडेनाइन एंड ग्वेनाइन और पिरिमिडिन्स हो गए यूरेसिल और साइटोसिन। राइबोज शुगर, आरएनए के अंदर जो मेन शुगर होती है वो होती है राइबोज शुगर। ये पेंटोज शुगर है, यानी कि जो फाइव कार्बन एटम से मिलकर बनती है। जो फोर कार्बन एटम्स जो रिंग के अंदर हैं और फिफ्थ कार्बन एटम जो है वह बाहर है रिंग के सी एच टू ग्रुप के साथ। इसके अंदर चार ओ एच ग्रुप हैं जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फिफ्थ कार्बन पोजीशन पर अटैच है। हाइड्रोजन एटम्स जो हैं वह वन टू फोर पर अटैच है। राइबोज शुगर के के अंदर ओ एच ग्रुप जो होता है वो कार्बन एटम टू पर होता है, जबकि डीएनए के अंदर केवल एच ग्रुप होता है। फोस्फेट मॉलिक्यूल जो है वह ऑल्टरनेट मैनर में राइबोज शुगर के साथ अटैच रहता है और यह इसके अंदर शुगर फॉस्फेट बैकबोन बनाता है। फॉस्फेट जो है वह third carbon atom of ribose पे जुड़ा रहता है और एक एंड पर और दूसरे एंड पर फाइव डैश राइबोस के फाइव डैश कार्बन एटम से जुड़ा हुआ होता है। डीएनए की तरह इसमें भी न्यूक्लियोसाइड्स और न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। न्यूक्लियोसाइड्स जो हैं वह राइबोज शुगर और नाइट्रोजनस बेसिस से मिलकर बनता है और न्यूक्लियोटाइड जो है वो न्यूक्लियोसाइड प्लस फोस्फेट से जुड़ के बनता है। Thus nucleotide is a nucleoside. Nucleotide क्या है? न्यूक्लियोसाइड के साथ जब फॉस्फेट ग्रुप कोवेलेंटली अटैच होता है तो उसे हम कहते हैं न्यूक्लियोटाइड्स। फोर डिफरेंट न्यूक्लियोसाइड्स जो आरएनए के हैं वो है ribose adenosine, ribose guanosine, ribose cytosine and ribose uracil. ये हैं differences between RNA and DNA, जैसे कि आप पॉइंट्स में देख रहे हैं। राइबोज इसमें मेन शुगर है, इसके अंदर डीऑक्सीराइबोज है। इसमें पिरिमिडिन कंपोनेंट जो थायमीन जो रहता है वो नहीं होता है, इसमें यूरेसिल होता है, इसमें थायमीन होता है, यूरेसिल नहीं होता। सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर होने के कारण ये चारगॉफ्स रूल को फॉलो नहीं करता है। डीएनए जो है वो चारगॉफ रूल को फॉलो करता है। आरएनए जो है वो इजीली डिस्ट्रॉय हो जाता है by alkalis to cyclic diester of mononucleotides. DNA जो है वह रेजिस्ट करता है अल्कली एक्शन को, क्योंकि इसके पास ओ एच ग्रुप एब्सेंट होता है, वहाँ पे केवल एच प्रेजेंट होता है। आरएनए जो है वो लेबाइल मॉलिक्यूल है और इजीली डिग्रेड हो सकता है। डीएनए जो है वो स्पॉन स्टेबल मॉलिक्यूल है और यह इसका डिग्रेडेशन बहुत स्लो होता है।
जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है वो ईयर्स टू ईयर्स जो रहती है वह स्टोर रहती है और कभी भी चेंज नहीं होती है। मेनली साइटोप्लाज्मिक, हम ये हमेशा आरएनए जो है वो साइटोप्लाज्म में पाया जाता है और डीएनए जो है वो हमेशा न्यूक्लियस में पाया जाता है। एक्स्ट्रा न्यूक्लियर डीएनए जो है वह माइटोकॉन्ड्रिया और प्लाज्मिड्स में पाया जाता है। इसमें आरएनए में जो बेस कंटेंट है वह hundred to five thousand vary करता है, साइज़ वेरिएबल होती है और इसके अंदर मिलियंस ऑफ बेस पेयर्स होते हैं डीएनए में। आरएनए जो है वह काफ़ी प्रकार के होते हैं, जैसे mRNA, RNA, tRNA, snRNA, miRNA और हेट्रोजेनस न्यूक्लियर आरएनए। ये सभी आरएनए अलग-अलग फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। डीएनए जो है वो हमेशा एक प्रकार का होता है और उसका एक ही कार्य है कि transfer and storage of genetic information. RNA का कोई भी वेरिएबल फिजियोलॉजिकल फॉर्म्स नहीं प्राप्त हुआ है। The different type of RNA do not change their form, वो अपने फॉर्म्स चेंज नहीं करते। डीएनए के काफ़ी सारे फॉर्म्स होते हैं जो वेरिएबल होते हैं, A, E and Z. RNA जो है वो डीएनए से सिंथेसाइज होता है और it can not form DNA, ये डीएनए वापस नहीं बना सकता except by an enzyme known as reverse transcriptase. DNA can form DNA by replication. DNA जो है एक नया डीएनए रेप्लिकेशन से बनाता है और आरएनए बनाता है DNA by the process of transcription. Many copies of RNA are present per cell और डीएनए की एक सिंगल कॉपी प्रेजेंट होती है पर cell. There are three main types of RNA: transfer RNA, ribosomal RNA and messenger RNA. Messenger RNA, <clears throat> it constitute about 5 to 10% of total cellular RNA. Cell के अंदर जितना भी आरएनए होता है उसका यह 10% होता है। मैसेंजर आरएनए जो है यह न्यूक्लियस के अंदर सिंथेसाइज होता है डीएनए के कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड से और जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को कैरी करता है from chromosomal DNA to cytoplasm for synthesis of proteins. इसलिए इसका नाम दिया गया है मैसेंजर आरएनए, क्योंकि यह जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को क्रोमोसोमल डीएनए से साइटोप्लाज्म के अंदर जाता है और वहाँ पे ये प्रोटीन्स का सिंथेसाइज करता है। इसका नाम messenger RNA Jacob and Monod ने दिया था 1961 में।
It is formed as a complementary strand to one of the two strands of DNA. यह डीएनए के दो स्ट्रैंड में से एक स्ट्रैंड से बनता है और इसलिए यह सेम सीक्वेंसेस कैरी करता है जो डीएनए कैरी करता है, मतलब ये डीएनए से अपनी कॉपी बनाता है, एक्सेप्ट जो डीएनए का थायमीन है उसको यूरेसिल सब्सटीट्यूट कर लेता है। इसलिए messenger RNA same information carry करता है जो डीएनए के पास होती है। जैसे ये सिंथेसाइज होता है यह न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में आ जाता है और यह राइबोसोम्स के ऊपर जाकर डिपॉजिट हो जाता है। यहाँ पे मैसेंजर आरएनए टेम्पलेट की तरह कार्य करता है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए। इसकी लाइफ स्पैन बहुत छोटी होती है और कुछ ट्रांसलेशन के बाद ये विदर अवे मतलब ख़त्म हो जाते हैं, इसलिए इनका टर्नओवर ज़्यादा होता है। Messenger RNA form different organism में alike in gross base content but they are usually different in arrangement. Messenger RNA जो अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में देखने पर एक जैसे दिखते हैं लेकिन इनका अरेंजमेंट डिफरेंट होता है। Molecular weight of average molecule of messenger RNA is five lakh और सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट इसका होता है एट एस। आरएनए का सिंथेसिस डीएनए से होता है और इस प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। डीएनए के दो स्ट्रैंड्स में अपोजिट पोलैरिटी होती है, एक स्ट्रैंड में होती है three dash five dash polarity और दूसरे में होती है five dash three dash polarity. RNA polymerase second enzyme जो है वह डीएनए से आरएनए का सिंथेसिस करता है और इस आरएनए जो बनता है उसको हम कहते हैं हेट्रोजेनस न्यूक्लियर आरएनए। इस हेट्रोजेनस न्यूक्लियर आरएनए के अंदर दो तरह के बेस सीक्वेंस होते हैं, इंट्रॉन्स जो होते हैं अनवांटेड बेस सीक्वेंस और एक्सॉन्स जो होते हैं यूजफुल बेस सीक्वेंसेस। यूकैरियोट्स के अंदर जो आरएनए के बनने का प्रोसेस है वह थ्री स्टेप्स में कंप्लीट होता है। पहला होता है capping at five dash end. Five dash end के अंदर कैप को ऐड किया जाता है और यह कैप जो है वह अनयूजुअल न्यूक्लियोटाइड से बनी होती है जिसका नाम है मिथाइल यूनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। कैप जो है वह आरएनए को डिग्रेडेशन से प्रोटेक्ट करती है। थ्री डैश एंड जो रहता है उसको हम कहते हैं टेल और इसके अंदर थ्री डैश एंड पर पॉली पॉली ए टेल जो होती है वहाँ पर हेट्रोजेनस न्यूक्लियर आरएनए जो है वहाँ पे एडिनाइलेशन होता है with the help of the enzyme poly A polymerase, मतलब कंटिन्यूसली पॉली एडिनाइलेट्स ऐड होते रहते हैं।
लास्ट स्टेप है स्प्लिसिंग। इसके अंदर क्या होता है, इंट्रॉन्स जो कि अनवांटेड बेस सीक्वेंसेस हैं वे रिमूव हो जाते हैं और एक्सॉन्स जो होते हैं वह जॉइन हो जाते हैं with the help of the enzyme ligase. अब जो fully formed heterogeneous nuclear RNA है उसको हम कहते हैं मैसेंजर आरएनए। यह न्यूक्लियस से रिलीज़ होकर साइटोप्लाज्म में आ जाता है और इस तरह से एक नया मैसेंजर आरएनए बन जाता है। यह स्टेप्स हैं, फर्स्ट, सेकंड और third. Next type of RNA is ribosomal RNA. Ribosomal RNA जो है यह राइबोसोम में पाया जाता है। यह राइबोसोम का एक कैटालिटिक कंपोनेंट है। राइबोसोम की जो साइज़ है वह जो है एस यूनिट्स में हम एक्सप्रेस करते हैं, यानी कि सेंट्रीफ्यूज होने पर उसका सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट जो है वह एस यूनिट से एक्सप्रेस किया जाता है। यह सेल का 80% ऑफ आरएनए बनाता है। इसका जो मेन फंक्शन है वह एमआरएनए और टीआरएनए को राइबोसोम से बाइंड करना साइटोप्लाज्म के अंदर। यूकैरियोटिक सेल्स के जो राइबोसोम्स में उसमें राइबोसोमल आरएनए जो है वह तीन डिफरेंट डायमेंशंस में ऑकर होता है। यह है twenty eight S, eighteen S और फाइव एस। ट्वेंटी एट एस और फाइव एस मॉलिक्यूल जो है वह राइबोसोम का लार्जर सब यूनिट यानी कि सिक्सटी एस सब यूनिट में पाए जाते हैं, जबकि एटीन एस मॉलिक्यूल जो है वह राइबोसोम का जो स्मॉलर मॉलिक्यूल है फोर्टी एस सब यूनिट उसमें पाए जाते हैं। ट्वेंटी एस मॉलिक्यूल्स जो है उसका मॉलिक्यूलर वेट होता है one point five to one point eight into ten raise to six dalton, जबकि एटीन एस पार्टिकल्स का मॉलिक्यूलर वेट होता है eight to point one into ten raise to six daltons. Prokaryotic cells के अंदर जो है उनके अंदर ट्वेंटी थ्री एस और sixteen S R N A molecule पाए जाते हैं, जिनका मॉलिक्यूलर वेट होता है one point two ten raise to six daltons and six into ten daltons respectively. जितना भी राइबोसोमल आरएनए मॉलिक्यूल है except five S molecules are processed from a single forty five S precursor RNA molecule in the nucleolus. Five S RNA जो है वो इंडिपेंडेंटली ट्रांसक्राइब होता है। आरएनए, आरआरएनए जो है ये बेस कंटेंट में डिफर करता है टीआरएनए से और एमआरएनए से। राइबोसोमल आरएनए जो है वह ग्यूनोसाइन और साइटोसिन में रिच होता है।
राइबोसोमल आरएनए जो है वह राइबोसोम्स में प्रेजेंट होता है, लेकिन ये बनता न्यूक्लियोलस में है। जो डीएनए न्यूक्लियोलस के साथ एसोसिएट होता है वह राइबोसोमल आरएनए बनाता है, इसलिए डीएनए का वह पार्ट जो राइबोसोमल आरएनए बनाता है उस पार्ट को हम कहते हैं न्यूक्लियोलस ऑर्गेनाइजर। दो टाइप्स के जो आरएनए हैं, ट्वेंटी एट एस और एटीन एस जो हैं वह मॉलिक्यूलर डीएनए से ट्रांसक्राइब होते हैं as a single elongated unit of forty five S. Nucleolus के अंदर forty five S RNA methylated होता है और प्रोटीन के साथ कॉम्प्लेक्स हो जाता है। फाइनली काफ़ी सारी स्टेप्स के बाद यह थर्टी टू एस और एटीन एस सेगमेंट्स में जो है यह टूटता है। The eighteen S R N A जो है वह बेसिक प्रोटीन्स के साथ अटैच हो जाता है और राइबोसोम्स के स्मॉलर सब यूनिट बनाता है। थर्टी टू एस सेगमेंट जो है वो वापस टूटता है और ट्वेंटी एस आरएनए में टूटता है। यह twenty eight S R N A भी जो है प्रोटीन्स के साथ एसोसिएट हो जाता है और राइबोसोम का लार्जर सब यूनिट बनाता है और यह दोनों यूनिट जो है यह साइटोप्लाज्म से बाहर आ जाते हैं। यूकैरियोटिक राइबोसोम जो दो से मिलकर बना है सब यूनिट सिक्सटी एस और फोर्टी एस। ट्वेंटी एट एस और फाइव एस जो है वह लार्जर सब यूनिट सिक्सटी एस में पाया जाता है, जबकि फोर्टी एस सब यूनिट्स के अंदर eighteen S molecule of ribosomal RNA बनाता है। राइबोसोमल आरएनए का फंक्शन पूर्ण रूपेण ज्ञात नहीं है, लेकिन यह माना जाता है कि यह इसका मेन कार्य मैसेंजर आरएनए को राइबोसोम्स में बाइंड करना है और ट्रांसलेशन या प्रोटीन सिंथेसिस में मदद करना है। रिसेंट स्टडीज़ ने यह सजेस्ट किया है कि जो आरएनए आरआरएनए जो है वह पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी का कार्य करता है और एक एंजाइम राइबोसोम की तरह कार्य करता है। इस तरह से आज हमने राइबोज न्यूक्लिक एसिड का स्ट्रक्चर और उसके दो टाइप्स मैसेंजर आरएनए और राइबोसोमल आरएनए के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में हम ट्रांसफ़र आरएनए का क्लोवर लीफ मॉडल पढ़ेंगे। Thank you.